इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है, यदि किन्हीं दिए गए आंकड़ों के लिए माध्य और माध्यिका क्रमशः बारह व पंद्रह है तो उनका बहुलक होगा। तो यहाँ पर हमें बहुलक बताना है और यहाँ पर हमें चार ऑप्शन भी दे रखे हैं। इन चारों ऑप्शन में से हमें बताना है कि कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपके 2024 के एग्जाम में आ भी चुका है और वो भी बहुविकल्पीय में एक नंबर में, ठीक है। तो इस साल भी इसी तरीके का एक क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाना। तो आप इस क्वेश्चन को तभी कर पाएंगे जब आपको माध्य, माध्यिका और बहुलक के बीच संबंध पता होगा। अगर आपको इनके बीच संबंध पता होगा तो आप इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से कर लेंगे, ठीक है। तो इन तीनों में हमारे फॉर्मूले होते हैं जिससे हम बहुलक को बहुत आसानी से निकाल लेंगे, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्मूला पता है तो ठीक है, वरना मैं आपको आगे अभी फॉर्मूला बता देता हूँ। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस के ऊपर वीडियोस अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। तो पहले मैं आपको इसका फॉर्मूला बता देता हूं आगे। तो यहाँ पर जो हमें क्वेश्चन में दे रखा है हम उसको यहाँ पर नोट कर लेंगे। हमें माध्य बराबर दे रखा है बारह और माध्यिका बराबर दे रखा है पंद्रह और हमें यहाँ पर बहुलक निकालना है। और जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था वो आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख भी रहा होगा कि बहुलक बराबर होता है थ्री इंटू माध्यिका माइनस टू इंटू माध्य, और हमें यहाँ पर बहुलक निकालना है तो हमें यहाँ पर माध्यिका और माध्य का मान दे रखा है, तो हम इस फॉर्मूले में दोनों वैल्यूज को रखकर बहुलक को निकाल लेते हैं कि वो कितना आएगा हमारा। और बहुत इजी क्वेश्चन है, वो देखते हैं हम आगे। तो पहले यहाँ पर हम फॉर्मूला लिख देंगे बहुलक बराबर थ्री इंटू माध्यिका माइनस टू इंटू माध्य। अब इनकी यहाँ पर हम वैल्यूज को रख देंगे, थ्री इंटू माध्यिका की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर पंद्रह माइनस टू इंटू माध्य, माध्य की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास बारह। अब हम यहाँ पर कैलकुलेशन करके इसके आंसर को निकाल लेंगे। पंद्रह तिया हो जाएगा हमारा यहाँ पर पैंतालीस और बारह दूनी हो जाएगा हमारे पास चौबीस। पैंतालीस में से हम चौबीस को माइनस कर देंगे, यहाँ पर हमारे पास कितना आ जाएगा इक्कीस, यानी कि बहुलक कितना हो जाएगा हमारे पास इक्कीस। अब जो हमें ये इक्कीस दे रखा है, हम जो हमें ऊपर ऑप्शन दे रखे थे उन ऑप्शंस में देख लेंगे कि कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही है। तो हमने यहाँ पर लिख भी रखा है कि अतः कि जो हमारा पहला वाला विकल्प है वो हमारा सही है। अब मैं आपको आगे दिखा भी देता हूँ कि जो हमारा पहला वाला विकल्प है उसमें हमें इक्कीस दे रखा है या नहीं दे रखा।
तो हम इसके पहले ऑप्शन को देखेंगे तो इसमें हमें इक्कीस दे रखा है, यानी कि जो इसका पहला वाला ऑप्शन होगा वही इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन था एक नंबर के लिए, लेकिन ये इजी उन्हीं को लगेगा जिनको फॉर्मूले पता होंगे। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस देखना चाहते हो, चाहे वो हमारे एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों, या फिर चार या पांच नंबर वाले हों, तो मैंने इनकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर आपको सभी प्रकार के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ठीक है। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।